मैं Acharya Shyammohan Tripathi आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से बताने जा रहा हूं कि दीपावली किस दिन मनाई जाएगी, किस तारीख को मनाई जाएगी और इसका क्या मुहूर्त होगा गणेश लक्ष्मी की पूजा, कुबेर की पूजा करने का। ये सब अगर आप पूरी वीडियो को देखेंगे, अंत तक देखेंगे तो समझ पाएंगे कि दीपावली किस दिन मनाई जाएगी, किस डेट को मनाई जाएगी, किस समय गणेश लक्ष्मी कुबेर की पूजा किया जाएगा। तो मैं अपने चैनल के माध्यम से बताने जा रहा हूं कि दीपावली का परम पवित्र पर्व 31 अक्टूबर गुरुवार को मनाया जाएगा। हाँ, आप लोग ध्यान से सुनिए, दीपावली का परम पवित्र पर्व 31 अक्टूबर गुरुवार को ही मनाया जाएगा। पूरे देश में हर्ष उल्लास के साथ उत्सव मनाया जाएगा। शेष रात्रि भोर में सूप बजा करके दरिद्रता का निस्तारण एवं लक्ष्मी का पदार्पण कराया जाएगा। दीपावली पूजन के लिए 3 मुहूर्त दी दे रहे हैं। दिन में 1:33 बजे से 3-4 बजे के मध्य किया जाएगा। दूसरा, दो प्रदोष काल का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त वृषभ स्थिर लगन 6:11 से 8-8 बजे के मध्य किया जाएगा। एवं महानिशा में तांत्रिक पूजा, मंत्र सिद्धि इत्यादि के लिए बड़ा अच्छा मुहूर्त होता है। यह सिंह लग्न, स्थिर लग्न 12:39 से दो बजकर के तिरपन बजे के मध्य स्नान दान एवं श्राद्ध सहित अमावस्या 1 नवंबर शुक्रवार को मनाया जाएगा। दीपावली के दिन जो लोग गणेश लक्ष्मी की पूजा करते हैं, सायं 6:11 से 8:11 बजे तक आप गणेश लक्ष्मी कुबेर की पूजा करेंगे साक्षात लक्ष्मी कुबेर की कृपा होगी। आपके घर आंगन में खुशियां ही खुशियां आएंगी। दीपावली भगवान राम के राज तिलक की तैयारी को दर्शाता है। हमारे प्रभु का पदार्पण होता है, जिससे दीपावली हम लोग बहुत ही धूमधाम के साथ मनाते हैं। भारतवर्ष नहीं, दुनिया में दीपावली का पर्व मनाया जाता है। सभी लोग हर्षोल्लास के साथ दीपावली का पर्व मनाते हैं। और आप लोग जान लीजिए कि दीपावली 31 अक्टूबर गुरुवार को ही मनाया जाएगा। और हर्षोल्लास के साथ गणेश लक्ष्मी जी की पूजा वृषभ स्थिर लगन में छः ग्यारह से आठ बज के आठ बजे के मध्य किया जाएगा। और गणेश लक्ष्मी कुबेर की साक्षात कृपा होगी। वर्ष पर्यंत आपके घर में खुशियां ही खुशियां आएंगी। भगवान श्री रामचंद्र जी का आपके घर के ऊपर बहुत बड़ी कृपा होती है और दरिद्रता दूर भाग जाता है। आपके भाग्य में विशेष परिवर्तन होने लग जाता है। दीपावली का उत्सव हर्षोल्लास के साथ जो व्यक्ति अपने आंगन में, अपने घर में मनाते हैं, उसके अंदर नई ऊर्जा का संचार होता है। और मित्रों, दीपदान करने से बहुत लाभान्वित होते हैं। आपके घर मकान में जो नकारात्मक ऊर्जा रहती है, वह दीपदान करने से कोसों दूर भाग जाता है। दीपदान करेंगे तो आपके घर का नकारात्मक ऊर्जा भाग जाएगा, दुख दरिद्र सब भाग जाएंगे, सुख समृद्धि की कृपा होगी। घर आंगन में आपके खुशियां ही खुशियां आएंगी। आपके अंदर नई ऊर्जा का संचार भी होगा। आपके परिवार खुशहाल रहेंगे और रोगों से भी मुक्त हो जाएंगे। इसलिए दीपावली के दिन सभी को हर्षोल्लास के साथ मिट्टी का दीपक खास करके जलाना चाहिए। पटाखा वगैरह नहीं दगाना चाहिए, यह प्रदूषण है। दीप जला करके गणेश लक्ष्मी कुबेर की पूजा करके धूप बत्ती मोमबत्ती जला करके हर्षोल्लास के साथ दीपावली का पर्व मनाएं, जिससे आपके घर में सुख शांति पधारे, लक्ष्मी कुबेर की कृपा हो। जय।